तो आज मैं एक ऐसे सवाल का जवाब देने वाला हूँ जो मुझे बहुत लोग पूछते हैं and that is how I design और मेक माई thumbnails. तो आज के इस वीडियो में मैं step by step आपको पूरा प्रोसेस एक्सप्लेन करूंगा, शूट से लेके thumbnail डिज़ाइनिंग तक इन Photoshop. सो बहुत मज़ा आने वाला है एंड I hope कि by the end of this video आप भी अपने thumbnail का गेम एक लेवल ऊपर लेके जा पाओगे और अच्छे thumbnails बना पाओगे। तो बिना कोई टाइम वेस्ट किए चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। बट शुरू करने से पहले इंस्टाग्राम पर मुझे फॉलो कर लो Dope Motions और Nikhil Pawar पे, लिंक्स डिस्क्रिप्शन में है। और अगर आप पहली बार मेरा वीडियो देख रहे हो तो यार चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तो इसी के साथ चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। ऑलराइट, तो इससे पहले कि मैं Photoshop शुरू करूँ और उसमें जाके हम thumbnail बनाना स्टार्ट करें, दो चीज़ का मैं स्पेशल ध्यान रखता हूँ। नंबर वन कि जो भी मैं फ़ोटोज़ ले रहा हूँ thumbnail के लिए खुद के, वो फ़ोटोज़ अच्छे हो, और अच्छे से मेरा मतलब है कि उसकी लाइटिंग अच्छी हो ताकि वो शार्प दिखे और अच्छे दिखे। और लाइटिंग अच्छी करने के लिए आपको कोई महंगे महंगे लाइट्स की ज़रूरत नहीं है। मैं भी यहाँ पर एक सॉफ्ट बॉक्स यूज़ कर रहा हूँ, सादा सा जो आपको तीन चार हज़ार में मिल जाता है, और एक अंदर आप बल्ब यूज़ कर सकते हो। मैं हालांकि दूसरी लाइट यूज़ कर रहा हूँ, बट पहले मैं जो शूट करता था वो बल्ब यूज़ करके करता था इन अ सॉफ्ट बॉक्स। तो आप वैसे भी एक अच्छी लाइटिंग कर सकते हो, और जो भी आपका सब्जेक्ट है इन दिस पर्टिकुलर thumbnail, जैसे कि मैं सब्जेक्ट हूँ, तो उसकी लाइटिंग जो है वो अच्छी करो, उससे आपका जो फोटो है वो भी शार्प आएगा। और दूसरी चीज़, अगर आपके पास आर जी बी लाइट है, कोई भी सादी सस्ती आर जी बी लाइट, जैसे कि इन माई केस मैं यूज़ कर रहा हूँ डिजिटेक की एक आर जी बी लाइट, जिसका मुझे मॉडल नंबर याद नहीं है, मैं लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में। इससे पहले मैं विप्रो की R G B tube light use कर रहा था। एनीवेज मैं सारी चीज़ें जो भी मेंशन कर रहा हूँ सबकी लिंक दे दूंगा। तो वो आर जी बी ट्यूबलाइट मैं यूज़ कर रहा था। तो आपको क्या करना है, जैसे कि अभी मैं अपनी साइड प्रोफाइल को, मतलब जो भी मेरे शेडोज़ वाला एरिया है, उसे हाईलाइट करने के लिए वो आर जी बी लाइट यूज़ कर रहा हूँ एज येलो कलर। तो आपको क्या करना है कि जो भी आप thumbnail में टेक्स्ट ऐड करने वाले हो, इन माई केस मैं जो टेक्स्ट ऐड करूँगा वो येलो कलर का होगा। तो जब मैं फ़ोटो लूँगा तब मैं उस आर जी बी लाइट को येलो कलर पे सेट करके फ़ोटो लूँगा। तो इससे क्या होगा कि जब मैं मेरे फेस के इस तरफ एक टेक्स्ट ऐड करूँगा तो ऐसा लगेगा कि वो टेक्स्ट की लाइट मेरे फेस पर रिफ्लेक्ट हो रही है। तो एक बहुत अच्छा इम्पैक्ट क्रिएट करता है और एक बहुत अच्छा लुक ओवरऑल डेवलप करता है। तो ये दो चीज़ों का आपके पास ध्यान रखना है अगर आपके पास आर जी बी लाइट है तो। तो अब मैंने फ़ोटो ले लिया है। यहाँ पर आप देख सकते हो कि आ, मैंने ये जो है ऑब्वियसली मैंने बहुत सारे फ़ोटोज़ लिए, उसमें से जो फ़ोटो मुझे अच्छी लगी या परफेक्ट लगी thumbnail के लिए वो ये है। अब इस फ़ोटो को मैं पेन टूल यूज़ करके कट आउट कर लूँगा कुछ ऐसे। अब हाँ, मैंने कैमरा रॉ फिल्टर में जाके कुछ बेसिक से एडजस्टमेंट्स किए हैं, आप अपने हिसाब से कर सकते हो, नहीं भी करोगे तो कुछ कुछ इतना फ़र्क नहीं पड़ेगा, बट अच्छा दिखने के लिए कर ही लो।
तो ये मैंने कटआउट किया। अब ये कटआउट मैंने कैसे किया, ये कटआउट ना ही मैंने क्विक सिलेक्शन टूल यूज़ करके किया, ना ही कोई लासो टूल यूज़ करके किया। मैंने बेसिक पेन टूल सिलेक्ट किया, यहाँ पर मेक श्योर किया कि ये पाथ पे सेट हो और फिर मैंने इसे कटआउट किया पेन टूल से। येस I know थोड़ा सा टाइम लगेगा, बट मैं प्रेफर करता हूँ कि मैं जो भी कटआउट कर रहा हूँ मेरे thumbnails के लिए या मेरे डिज़ाइन के लिए, मैं पेन टूल सिलेक्ट करके ही करूँ। इससे क्या है, जो सिलेक्शन होता है वो बहुत शार्प और एक्यूरेट होता है and I like it that way. अब आपको एक चीज़ का यहाँ पर ध्यान रखना है, मैं यहाँ पर एक रफ सिलेक्शन कर लेता हूँ एग्जाम्पल दिखाने के लिए। ऐसे जब मान लीजिए आपका सिलेक्शन कंप्लीट हो जाए, आपको राइट क्लिक करना है, मेक सिलेक्शन पे क्लिक करना है और मेक श्योर करना है कि जो फेदर रेडियस है इसे कभी भी ज़ीरो पे मत रखना। ज़ीरो पे रखोगे तो वो बहुत ही ज़्यादा हार्ड एजेस देगा आपको। तो मैं प्रेफर करता हूँ ज़ीरो पॉइंट टू या ज़ीरो पॉइंट फाइव के आसपास, तो ज़ीरो पॉइंट टू इसके लिए परफेक्ट है। इससे क्या है कि आपका जो सिलेक्शन होगा ना उसमें हल्की सी फेदर रहेगी और वो थोड़ा और रियलिस्टिक लगेगा। एंड फिर आपको बस यहाँ पर लेयर मास्क पे क्लिक करना है जिससे वो सिलेक्शन आपको मिल जाएगा। तो इसी टेक्निक को यूज़ करके मैंने ये जो पूरा कटआउट है ये किया हुआ है। वेरी वेरी सिंपल। और कैमरा रॉ में मैंने बस बेसिक कुछ कलर करेक्शन की है। वैसे तो मैं प्रोजेक्ट फाइल ही आपको दे दूंगा, तो आप जाके कैमरा रॉ फिल्टर के जो एडजस्टमेंट्स मैंने की है वो आप देख सकते हो, बट मैं सजेस्ट करूंगा कि आप अपने फ़ोटोज़ या अपने इमेज के हिसाब से एडजस्टमेंट्स करना। फिर आपका ये एक बार एडजस्टमेंट हो जाए, अब क्योंकि ये जो कंप्लीट डॉक्यूमेंट है ये मैंने इसी इमेज के साइज़ का लिया है जो कि बहुत ज़्यादा बड़ा है और हम thumbnail बनाएंगे 1920 बाई 1080 रेशियो में। तो उसके लिए मैंने क्या किया है, मेरे पास ये टेम्पलेट है जो मैंने इंटरनेट से ही डाउनलोड किया था, आप देख सकते हो। इसका फ़ायदा यह है कि जब मैं thumbnail बनाता हूँ और इसमें प्लेस करता हूँ तो मेरे को एक आइडिया आ जाता है कि यूट्यूब पे मेरा जो thumbnail है वो कैसा दिखेगा, क्योंकि हम लोग thumbnail को क्या है यहाँ पर बड़े फुल स्क्रीन में देखते हैं और फिर जब ऐसे देखते हैं ना तो ज़्यादा बेटर आइडिया आता है, क्योंकि यूट्यूब में वो छोटा दिखने वाला है ऐसे एरियाज़ में। तो ये टेम्पलेट के भी मैं लिंक दे दूँगा डिस्क्रिप्शन में, तो आपको बस इसमें जाना है। ये जो डॉक्यूमेंट है ये 1920 बाई 1080 है और स्टार्ट करते हैं हमारा thumbnail बनाने का प्रोसेस। तो यहाँ से मैं जाके बस इसे कॉपी पेस्ट कर दूंगा, कंट्रोल सी कंट्रोल we. तो जैसा कि मैंने कहा था कि ये बहुत बड़ा इमेज है, तो जैसा कि आप देख सकते हो मैं इसे छोटा कर लूँगा कंट्रोल टी प्रेस करके, कुछ इस तरीके से यहाँ पर प्लेस कर दूंगा। ऑल राइट, और जो मेरा बैकग्राउंड कलर है इसमें सेट कस्टम कलर में जाके मैं वाइट पे सेट कर दूंगा और इसे हमेशा वाइट पे रख के काम करो जब भी आप youtube thumbnail बना रहे हो, क्योंकि मैक्सिमम ऑडियंस जो है हमारी यूट्यूब वाइट वर्जन में ही प्ले करती है, तो आपको एक आइडिया आ जाएगा कि यूट्यूब पे ये कैसा दिखने वाला है। और फिर इसके पीछे ना मैं एक सॉलिड कलर ऐड कर देता हूँ, अभी के लिए ब्लैक रखूँगा और इसके नीचे इस तरीके से ऐड कर देंगे, ठीक है। अब हम जाकर यहाँ पर बस अपना टेक्स्ट टाइप करेंगे। अब टेक्स्ट टाइप करने के लिए मैं जो फॉन्ट लूँगा, one of my favourite font, this is the Clash Grotesque. Again इसकी भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो टाइप करते हैं how I make thumbnails. तो मैं इसे दो सेक्शन में डिवाइड करूंगा। सबसे पहला तो ये मेरा टेक्स्ट का सेक्शन हो गया और फिर यहाँ पर जाकर इसे सेट कर देंगे ज़ीरो पर। ठीक है, ऑल्ट क्लिक करके मैं डुप्लीकेट ले लूँगा, इससे मैं दूंगा thumbnails. So how I make thumbnails. अब ये जो फॉन्ट है ये मैं दूसरा फॉन्ट लूँगा which is Morganite. Morganite bold ले सकते हैं, काफ़ी अच्छा दिखेगा। और इसे मैं इसी साइज़ का सेट कर दूंगा। फिर इन दोनों को हम सिलेक्ट करेंगे, कंट्रोल टी प्रेस करके काफ़ी बड़ा कर देंगे कुछ ऐसे। अब मुझे लग रहा है मेरा जो इमेज है वो काफ़ी बीच में है, इसे थोड़ा सा साइड में ले लेते हैं यहाँ पर कुछ ऐसे। एंड thumbnails के लिए मैं ऐड करूँगा एक ग्रेडियंट ओवरले। और यहाँ पर क्योंकि जैसे मैंने बोला था कि टेक्स्ट जो है वो मैं येलो कलर का लेने वाला हूँ, तो इससे मैं येलो पे फटाफट सेट कर देता हूँ कुछ ऐसे। तो एक अच्छी सी डेप्थ हमें यहाँ मिल जाएगी by using this gradient. Okay, this is looking good. अब हम लोग क्या करेंगे, एक बैकग्राउंड ऐड करेंगे। हम लोग चाहे तो इसी तरीके से एक ब्लैक सॉलिड रख सकते हैं, बट मैं प्रेफर करता हूँ एक बैकग्राउंड ऐड करना जिससे एक हल्की सी डेप्थ आ जाती है सीन में। तो बैकग्राउंड ऐड करने के लिए आप कोई भी रैंडम इमेज, इंटीरियर का इमेज ले सकते हो। ये बहुत ही बेयरली विजिबल होने वाला है, तो मैं इसे सेट कर दूंगा यहाँ पर। इसकी जो ओपेसिटी है वो हम एकदम कम कर देंगे या फिल काफ़ी कम कर देंगे कुछ ऐसे। ठीक है, अभी के लिए मैं थर्टी पे सेट करता हूँ। और फिर मैं क्या करूँगा, यहाँ पर जाऊँगा, ऐड करूँगा एक ग्रेडियंट मैप। इसे सेट कर देंगे एक बेसिक ब्लैक एंड वाइट पर, और जो वाइट कलर है उसे मैं सेट कर दूंगा येलो कलर, और इसे मैं प्लेस कर दूंगा मेरे बैकग्राउंड के ऊपर। तो कुछ ऐसा हमें बैकग्राउंड देखने मिल जाता है जो कॉम्प्लीमेंट करेगा हमारे ओवरऑल डिज़ाइन को। और देख रहे हो, अगर मैं ब्लैक रखता ना, अगर मैं छोटा कर दूँ तो ब्लैक काफ़ी प्लेन लगता। इससे थोड़ा सा एक सेंस ऑफ स्टूडियो क्रिएट हो रहा है। मैं वैसे अपना जो मेन बैकग्राउंड है उसे ही रखना प्रेफर करता हूँ, बट अभी के लिए हम लोग ये ले लेते हैं ताकि आप भी इस बैकग्राउंड को यूज़ कर पाओ अपने thumbnail में। अब मुझे ऐसा लग रहा है ना कि मेरा ओवरऑल जो इमेज है ना वो ब्लेंड नहीं हो रहा है येलो कलर के साथ, तो उसके लिए मैं कुछ हल्के फुल्के से एडजस्टमेंट्स करूँगा। सबसे पहले तो यहाँ पर जाकर हम, अम, ऐड करेंगे कलर बैलेंस, जिससे मैं येलोइशनेस थोड़ा बढ़ा दूंगा मेरे इमेज में। और फिर से क्लिप मास्क कर दूंगा, ऑल्ट होल्ड करके इस तरीके से क्लिक कर देंगे ताकि वो सिर्फ और सिर्फ मेरे इमेज पर इफेक्ट करे। जैसा कि आप देख सकते हो बिफोर एंड आफ्टर अभी काफ़ी ज़्यादा बेटर ब्लेंड हो रहा है। फिर हम क्या करेंगे, यहाँ पर जाकर एक नया सॉलिड लेयर क्रिएट करेंगे। अभी के लिए वाइट रख देते हैं, इसे हाइड करके मैं सेम येलो कलर यहाँ से पिक विप कर लूँगा कुछ ऐसे, थोड़ा सा सैचुरेटेड। एंड फिर इसका ब्लेंडिंग मोड हम सेट कर देंगे लिनियर डॉज पर, और फिर इसका लेयर मास्क सिलेक्ट करेंगे, प्रेस करेंगे कंट्रोल आई इन्वर्ट करने के लिए। मेक श्योर करना है कि हम ये जो लेयर मास्क है वो सिलेक्ट करें, बी प्रेस करें ब्रश टूल के लिए, एंड, uh, मेक श्योर करना है कि जो फोरग्राउंड कलर है वो वाइट हो। ब्लैक होगा तो वो इरेज करेगा कलर, और वाइट होगा तो वो पेंट करेगा, मतलब रिवर्स करेगा इरेज के, मुझे नहीं पता उसे क्या बोलते हैं। एंड फिर इसे मैं सेट कर दूंगा हमारी इमेज के ऊपर और इसे भी क्लिप मास्क कर देंगे।
और फिर हम क्रिएट करेंगे ये जो एजेस मैं आपको बता रहा था। तो इसे मैं काफ़ी कम कर दूंगा, ओपेसिटी भी काफ़ी कम रखेंगे और कुछ इस तरीके से मैं जो है वो एजेस पेंट करूँगा कुछ ऐसे। अब मैं यहाँ पर थोड़ा सा फटाफट कर रहा हूँ, आप अपना टाइम लेके आराम से कर सकते हो। अब क्योंकि आप देख सकते हो कि मेरे जो टी शर्ट है उसका बॉर्डर वाइट आ रहा है, तो वो इतना यहाँ पर दिख नहीं रहा है। तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, ब्रश का साइज़ बड़ा कर देंगे, थोड़े से हल्के टैप्स करेंगे जिससे एक ओवरऑल इंटेंस थोड़ा सा लुक क्रिएट हो, कुछ ऐसे। तो देख रहे हो कितना ज़्यादा बेटर लग रहा है। अब अगर आप चाहो तो इंटेंसिटी कम करने के लिए ओपेसिटी को थोड़ा कम ज़्यादा कर सकते हो। मुझे लग रहा है इंटेंसिटी काफ़ी ज़्यादा हो गई है, तो हल्की सी मैं कम कर दूंगा। अब ऑब्वियसली ये टेक्स्ट अगर यहाँ पर है तो कैप के इस एरिया में इतना ज़्यादा इंटेंस लाइट नहीं होगा, तो इसको रिवर्स कर देंगे हम और यहाँ से मैं हल्का सा इरेज कर दूंगा कुछ ऐसे। Okay, so this is looking much better now I think. फिर क्या करेंगे, टेक्स्ट को थोड़ा और हाईलाइट करने के लिए मैं पीछे एक शेप ऐड कर दूंगा, एक ब्लैक सॉलिड शेप कुछ ऐसे। ओके, एंड इसे हम प्लेस कर देंगे टेक्स्ट के नीचे। फिर इन तीनों ही चीज़ों को सिलेक्ट करेंगे, कंट्रोल टी प्रेस करेंगे और कंट्रोल और शिफ्ट होल्ड करके इस तरीके से स्क्यू कर दूंगा मैं हल्का सा, जिससे थोड़ा सा लुक और बेटर हो जाता है। और इसे मैं नीचे प्लेस कर दूंगा हमारे इमेज के या हमारे सब्जेक्ट के कुछ ऐसे। तो दिखने में काफ़ी ज़्यादा बेटर लग रहा है मुझे अब। और जो इसका ग्रेडियंट है उसे भी मैं हल्का सा एडजस्ट करूँगा। ओके, तो ये काफ़ी ज़्यादा बेटर लग रहा है। और फिर हम क्या करेंगे, एक नया लेयर क्रिएट करेंगे। इसे मैं पीछे प्लेस कर दूंगा हमारे सब्जेक्ट के, बी प्रेस करेंगे ब्रश टूल के लिए और सेम कलर मैं यहाँ से पिक विप कर लूँगा येलो। इंटेंसिटी या ओपेसिटी थोड़ी सी बढ़ा देंगे और यहाँ पर कुछ टैप्स क्रिएट करेंगे कुछ ऐसे, just to highlight our subject. तो काफ़ी बेटर लग रहा है। इंटेंसिटी थोड़ी सी कम कर लेते हैं, काफ़ी ज़्यादा इंटेंस हो गया। ओके, फिर फाइनली मैं एक नीचे टेक्स्ट ऐड कर देता हूँ। ओ, ये वाला टेक्स्ट क्यों सिलेक्ट नहीं हो रहा है मेरे भाई? कंट्रोल जे प्रेस करेंगे तो नीचे मूव कर लेता हूँ, step by step process. छोटा कर लेंगे इसे कुछ ऐसे। सो एक सेंस ऑफ डिटेल ये ऐड कर देगा हमारे कंप्लीट डिज़ाइन में। फॉन्ट क्यों चेंज हो गया? ट्वेल्व पर सेट कर देते हैं, सही है। So this is looking very nice. अब मैं चाहता हूँ कि मेरी इमेज है ना और थोड़ी सी पॉप आउट हो, तो उसके लिए मैं ऐड करूँगा एक, let's go with a curves adjustment layer. Make sure करना है कि ये क्लिप मास्क रहे क्योंकि मुझे सिर्फ इमेज, इमेज पर इफेक्ट करना है इसका। और जो कॉन्ट्रास्ट है ओवरऑल मैं थोड़ा सा और बढ़ा देता हूँ।
तो आप देख रहे हो ये काफ़ी ज़्यादा बेटर लग रहा है अभी, काफ़ी अच्छे से ब्लेंड भी हो रहा है, इट्स लुकिंग नाइस। और फिर हम थोड़ा और डेप्थ ऐड करने के लिए कुछ एलिमेंट्स ऐड कर देते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर एक क्वेश्चन पूछ रहा हूँ हाउ आई मेक thumbnails, तो यहाँ पर मैं एक क्वेश्चन मार्क ऐड कर देता हूँ कुछ ऐसे, कंट्रोल टी प्रेस करके इसे बड़ा कर लेंगे एकदम। एंड इसी इसी पर मैं जो ग्रेडियंट ओवरले है जो हमने टेक्स्ट के लिए यूज़ किया था वही कॉपी पेस्ट कर देता हूँ। तो ऑल्ट होल्ड करके क्लिक एंड ड्रैग कर दूंगा, ये अप्लाई हो जाएगा। और फिर राइट क्लिक करते करके इसे कन्वर्ट टू स्मार्ट ऑब्जेक्ट कर लेंगे। इसे मैं रोटेट करके एक शेप यहाँ पर कुछ ऐसे प्लेस कर देता हूँ, बट इमेज के पीछे कुछ ऐसे। ओके, फिर कंट्रोल जे प्रेस करेंगे और इसके कुछ डुप्लीकेट्स मैं यहाँ वहाँ प्लेस कर दूँगा, जिससे हमारा जो पूरा डिज़ाइन है, भाई thumbnail बनाना भी एक कला है सच में, थोड़ा और बैलेंस दिखे। एक यहाँ पर, और इसे मैं क्या करूँगा, फिल्टर में जाऊँगा, ब्लर और गाउसियन ब्लर ऐड करेंगे, जिससे एक अच्छी सी डेप्थ ऐड हो यहाँ पर। और इसे प्लेस कर दूंगा मैं सबसे ऊपर और थोड़ा सा और बड़ा कर देंगे। तो आप देख रहे हो एक अच्छी डेप्थ यहाँ पर ऐड हो जा रही है। एंड एक फाइनल टच के लिए मैं ऐड करूँगा एक पार्टिकल्स का जो फुटेज है मेरे पास, ये मैंने बस गूगल से रैंडमली डाउनलोड किया हुआ है। इसे सेट कर दूंगा स्क्रीन पर, ऐड करूंगा एक लेयर मास्क, और जहाँ पर भी मुझे ये पार्टिकल्स नहीं चाहिए वहाँ से इरेज कर दूंगा। तो ओपेसिटी हंड्रेड पे रखेंगे, मुझे फेस पे नहीं चाहिए तो वहाँ से मैं इरेज कर दूंगा। ये नहीं चाहिए। जहाँ पर जहाँ पर भी ऐसा लग रहा है कि पार्टिकल्स बहुत अननेचुरल लग रहे हैं या बहुत ज़्यादा लग रहे हैं, जैसे ये पर्टिकुलर एरिया में, तो वहाँ से मैं उन पार्टिकल्स को इरेज कर दूंगा कुछ ऐसे। Okay and there we go, हमारा जो कंप्लीट thumbnail है वो रेडी है। So that is wrap guys, I hope आपको आज का ये ट्यूटोरियल अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो यार मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं, वीडियो को लाइक कर दे। और जाने से पहले जिन लोगों को नहीं पता, मेरा एक full fledge After Effects course है जो आप देख सकते हो, अभी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है, उस पर सेल भी चल रही है। So it will be the right time to learn After Effects the right way. So इसी के साथ मैं आप लोगों से मिलूंगा अगली वीडियो में, तब तक के लिए take care and always stay raw, stay creative, peace out.